Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि बिल्कुल परफेक्ट तरीके से लहंगे में या फिर कुर्ती में लटकन कैसे लगाते हैं। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल मजबूती से लटकन लगाने के लिए, सीखने के लिए आप ये वीडियो लास्ट तक देखें। तो मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम ऐसे खूबसूरती से लटकन लगा के अपनी ड्रेस को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हम परफेक्ट तरीके से लहंगे में या फिर अपनी कुर्ती में लटकन लगाएं तो ब्यूटीफुल लगेगा हमारा जो लहंगा है। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो ये मेरे पास लहंगा है, ये बहुत ही प्रिटी जागो या फिर गिद्दे में पहनने वाला लहंगा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस लहंगे को बनाने की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे आपको इसका भी लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज हम देखते हैं कि हम कैसे इसमें लटकन अटैच करते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। तो ये मेरे पास गोल्डन लटकन है और ये जो हमारा नाड़ा हमने बनाया है डोरी, तो वो भी है आपके सामने। तो ये बारीक मैंने इसकी डोरी बनाई है, जो भी नाड़ा या डोरी आप जो भी बोलते हैं। तो सेम थ्रेड और सुई में थ्रेड सेम कलर का डाला होना चाहिए, जो जैसी कि हमारा लहंगे का या फिर ड्रेस का कलर है। तो सबसे पहले तो ये देखिए, मैं आपको बताऊंगी कि कैसे लोग मोस्टली ऐसे गांठ बांध के ही लटकन को लगा देते हैं इजी तरीके से, लेकिन ये अच्छा नहीं लगता। तो इसको लगाने का बहुत ही एक अच्छा और सरल सा तरीका है, जिससे कि हमारी जो ड्रेस है वो बिल्कुल परफेक्ट और ब्यूटीफुल लगती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप खुद से स्टिचिंग करते हैं तो आपको ऐसे ही बिल्कुल परफेक्ट तरीके से लटकन लगानी चाहिए और ऐसे मजबूती से भी लगती है और गिरती नहीं है। तो सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं। सबसे पहले तो ये देखिए, हमें ऐसे निकालना है डोरी में से हमारा लटकन। ध्यान से देखिए कैसे हमने निकाला है। तो यहाँ से हमें ऐसे ही डोरी वाली साइड पहले छोड़ देनी है। तो जो हमारा फैब्रिक है, जिधर फैब्रिक की डोरी है, वहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए थोड़ा सा पार्ट, तो इसको हमें सुई धागे से पक्का कर देना है मजबूती से, ताकि ये बिल्कुल मजबूती से बना रहे और निकले नहीं बार-बार। तो इसको चार पांच टाके लगा के हमें सबसे पहले पक्का कर देना है।
सेम कलर का थ्रेड यूज़ करना है, क्योंकि अगर हम अलग कलर का यूज़ करेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा, परफेक्ट नहीं लगेगा। तो अब हम फ्रेंड्स ये देखिए, ये डोरी ऐसे खींचेंगे। ये जो गोल्डन डोरी होती है ये ऐसे ही ऊपर लपेटने के लिए होती है। तो इसको ऐसे फोल्ड करते हुए हम जो हमारी फैब्रिक की डोरी है उसके ऊपर घुमाते जाएंगे। थोड़ा-थोड़ा डिस्टेंस छोड़ना पड़ेगा क्योंकि ये डोरी थोड़ी छोटी है, कईयों की तो बहुत लंबी होती है, फिर हम बिल्कुल पास-पास भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा गैप छोड़ते हुए इसको सारी डोरी को फैब्रिक की डोरी के ऊपर लपेट देंगे जहाँ तक हमने फोल्ड किया था। तो अब हम ज-, ज-, ये जो सुई धागा हमने छोड़ा था बीच में ही, तो उससे ये देखिए फैब्रिक ये जो डोरी है उस उसमें से निकालते हुए यहाँ से भी हमें दो तीन टांके लगा के पक्का कर देना है ताकि ये बार-बार खुले नहीं। तो ये गोल्डन डोरी ऐसे हमें रैप करते हुए फैब्रिक डोरी के ऊपर और इसको मजबूती से यहाँ पे पक्का कर देना है। इससे एक तो हमारी लटकन खूबसूरत लगती है और ड्रेस को चार चांद लग जाते हैं। अगर हम वैसे ही गांठ बांध के लगाते हैं तो वो आ, कुछ कमी सी लगती है ड्रेस में और अनप्रोफेशनल सा काम लगता है। तो पाँच दस मिनट ज़्यादा लगते हैं, लेकिन ऐसे ये बहुत प्रिटी और मजबूती से लगता है। तो अपने काम को ज़रूर परफेक्शन दें। अगर आपने इतनी मेहनत अपनी ड्रेस पे की है तो थोड़ा सा ये भी जो काम है इसको भी करके बिल्कुल परफेक्ट अपनी ड्रेस रेडी कीजिए। तो अगर आप रेडीमेड ड्रेस ले, लेती हैं तो उसमें भी गांठ बांध के ही लटकन लगाई होती है, तो आप उसको भी खोलकर और अपने ऐसे ही तरीके से लटकन को लगाएं, क्योंकि लटकन तो बहुत कॉस्टली मिलती है मार्केट में और वो गांठ लगाकर अगर लगी होती है तो वो गिर भी सकती है। तो मजबूती से पाँच दस मिनट देते हुए आप ज़रूर ऐसे लटकन लगाएं। तो देखिए ये कितनी प्रिटी भी लग रही है, सफाई से लगी हुई लग रही है और ये बहुत मजबूत हो चुकी है। तो बिल्कुल भी गिरने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता और आपके काम में परफेक्शन भी लग रही है। तो बहुत आसान और सरल सा ये तरीका है लटकन को लगाने का। मैंने पहले भी एक वीडियो डाली है, डाली थी, आपने बहुत उसको प्यार दिया है मेरे व्यूवर्स ने। तो मैं फिर से आपको दोबारा से दिखाऊंगी दूसरी साइड का लगा के, अगर आपको नहीं समझ लगी है आप दोबारा से देखें। ये देखिए फैब्रिक को ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे हम टाके लगाएंगे, मजबूती से चार पांच टाके लगा के इसको पक्का कर देंगे। और ये धागा हमें तोड़ना नहीं है अभी, इसको इसके साथ ही छोड़ देना है क्योंकि इससे हम बाद में फिर से टाका लगा के इसको पक्का करेंगे।
तो यहाँ से मजबूती से करते हुए अब हम ये जो हमारी गोल्डन डोरी है इसको बल चढ़ाते हुए फैब्रिक की डोरी के ऊपर लपेट देंगे, जैसे हमने पहली लपेटी थी। ये सारी रैप कर देंगे इसके ऊपर। और एंड तक आके तो फिर जो सुई धागा हमने इसके बीच में छोड़ा था उससे हम सेम वैसे ही जैसे हमने पहले में टाका लगाया था डोरी में से निकालते हुए, वैसे ही यहाँ पे भी पक्का कर देंगे। और अब खींचने पर भी ये हमारी जो लटकन है वो गिरेगी नहीं और अच्छी भी लगेगी। तो ये मैंने यहाँ से निकालते हुए यहाँ पे भी तीन चार टाके लगाकर इसको पक्का कर दिया है। तो बस इतना सा ही काम है। तो इतने से ही टाइम में आपके काम में परफेक्शन भी आ जाती है और वैसे भी हमारी जो लटकन है वो गिरने से बच सकती है। लॉन्ग टाइम तक वैसे ही जैसे हमने लगाई थी वैसे ही रहेगी जब तक हम खुद नहीं इसको निकालेंगे। तो फ्रेंड्स ज़रूर पाँच दस मिनट लगा के और अपने काम में परफेक्शन लाइए। तो होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। मेरी एक और वीडियो है जिसको बहुत सा प्यार मिला है व्यूवर्स की तरफ से, आप वो भी देख सकते हैं, आई बटन में आपको मिल जाएगी। वो मैंने रेडीमेड ड्रेस की लटकन उतार के उसको मजबूत किया था। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारी दोनों साइड की जो लटकन है वो मजबूती से लग चुकी है। तो होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल में ऐसे यूज़फुल आइडियाज़ शेयर करती रहती हूँ। और अगर आपको ब्यूटी ब्यूटी और स्टिचिंग से रिलेटेड वीडियोस देखनी है, दोनों एक ही चैनल में आपको मिल जाएंगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ब्यूटी और स्टिचिंग से रिलेटेड बहुत सी वीडियोस देखिए। तो होप आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स। बाय बाय, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी।